हेमंता विश्वास जैसा लोग आ करके दो हज़ार आठ का करनामा अपना भूल गया। यहाँ पर आदिवासी महिलाओं के लिए वो नसीहत देने का काम कर रहे हैं। यहाँ पर hemant soren है, यहाँ पर शिबू सोरेन जी है, यहाँ पर यहाँ पर बंधु तिर्की जैसे लोग हैं, इवन बाबूलाल मरांडी है, उसको समझना चाहिए।
हम्म
तो आप हेमंत विश्वास आ करके यहाँ महिलाओं पर उंगली उठा रहा है, उसको अपमानित किया जा रहा है। दो हज़ार आठ की बात वो भूल गए। इतना इतना जमीन दलाल क्या आपके ही में नहीं है? नहीं जानते हैं कौन कौन जमीन दलाल है, आगे पीछे सब रहता है। और कौन हम लोग का आदिवासी लोग हम लोग का है जो इस तरह का सात सौ एकड़, तीन सौ एकड़, चार सौ एकड़ कर रहे हैं पूरा, कौन है? ये लोग सब जानते हैं इसमें। और डेमोग्राफी के बारे में ये लोग बोलेंगे नहीं। ये लोग घुसपैठ हुआ होगा, हो रहा होगा, तब है कि अगर हो रहा होगा तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स क्या देख रहा है?
हम्म
क्या भारत सरकार ने राज्य सरकार को कभी इसके संबंध में आगाह किया? और कहीं ऐसा है कि राज्य सरकार ने उसको सहयोग नहीं दिया? आज यहाँ का ताना बाना बिल्कुल समाप्त कर दिया गया और इसके लिए भारतीय जनता पार्टी जिम्मेवारी है। वहाँ अगर दूसरे देश के मुसलमान आते हैं तो वहाँ स्थानीय मुसलमान को नुकसान होगा, उसको उसका हक अधिकार को छीना जाएगा पूरा।
हम्म
इसलिए घुसपैठिया वहाँ पर निश्चित रूप से रोका जाना चाहिए वहाँ पर। लेकिन डेमोग्राफी बदलने की बात जहाँ तक बात है सुनीता जी, आप रांची हुआ, धनबाद हुआ, बोकारो हुआ, रामगढ़ हुआ, देवघर, इवन देवघर तक बता रहे हैं, डेमोग्राफी का क्या हालात है ये पूरा आप स्वयं इसको आप समझ सकते हैं। बहुत होशियार लोग भी हैं, कुछ लोग पत्रकार लोग भी तोड़ मड़ोड़ करके ही करता है पूरा। हम तो सुने हैं उसका क्लिप को, अब बाकी पूछना होगा तो उन्हीं से पूछ लीजिएगा।
हम्म
वो विधायक, हम उसका बात को क्यों अतिक्रमण करेंगे? जो बोली है तो क्या बोली है?
नहीं, शब्द को हम पकड़ रहे, विवादित।
नहीं, वैसा शिल्पी बोल ही नहीं सकती है। हम जो बात बोले आप इसी को बहुत कोई टोन दे देगा तो क्या कीजिएगा?
हम्म बांग्लादेशी घुसपैठी मुद्दे को लेकर पक्ष और विपक्ष बिल्कुल आमने सामने आ गए हैं। बस आरोप और प्रत्यारोप ही लग रहा है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर निकल कर यह आता है कि आखिर घुसपैठी शब्द का मापदंड क्या है? कौन ये तय कर रहा है कि कौन घुसपैठी है कौन नहीं है? क्या सिर्फ मुसलमान ही घुसपैठी है या फिर कोई और भी है जो इस पूरे झारखंड में घुसपैठी बनकर यहाँ की ज़मीनों को हथियाने का काम कर रहा है? फिलहाल इसी बात को लेकर आज पूर्व शिक्षा मंत्री बंधु तिर्की ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, इसी बाबत हम इनसे बातचीत करते हैं। दादा, सबसे पहले तो जोहार।
जोहार जोहार।
अच्छा, ये बताइए घुसपैठिए का मापदंड क्या देख रहे हैं आप लोग?
देखिए, लगातार दो हज़ार उन्नीस चुनाव के बाद, असेंबली चुनाव के बाद साहेबगंज जामताड़ा की बात आती थी कि घुसपैठ से डेमोग्राफी बदल रहा है, क्या रहा है।
अगर घुसपैठ वहाँ पर हो रहा है तो ये अभी दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस से नहीं, उससे पहले भी आपका सरकार थी चौदह में तुम्हारा BJP के सरकार, उधर भी BJP की सरकार, घुसपैठ हुआ होगा, हो रहा होगा। तब है कि अगर हो रहा होगा तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स क्या देख रहा है?
हम्म
क्या भारत सरकार ने राज्य सरकार को कभी इसके संबंध में आगाह किया? और कहीं ऐसा है कि राज्य सरकार ने उसको सहयोग नहीं दिया? और अगर इनके पास, भारतीय जनता पार्टी वालों के पास घुसपैठ का है आंकड़ा, डाटा, रिकॉर्ड, तो केंद्र में इनकी सरकार है, इस पर होनी चाहिए कार्रवाई। तो जब कार्रवाई होगा तो राज्य सरकार को कुछ दिशा निर्देश मिलेगा, उस अनुसार अनुरूप राज्य सरकार काम करेगी। लेकिन डेमोग्राफी बदलने की बात जहाँ तक बात है सुनीता जी, आप रांची हुआ, धनबाद हुआ, बोकारो हुआ, रामगढ़ हुआ, देवघर, इवन देवघर तक बता रहे हैं, डेमोग्राफी का क्या हालात है ये पूरा आप स्वयं इसको आप समझ सकते हैं। आज रांची की राजधानी को अगर आप देख लें तो यहाँ पर हातमा, मिसिर गोना, गोंदा, करमटोली और गोड़ा आपका, यहाँ चिरौंदी आपका, उधर आपका पुरन की रांची हुआ, हरमू हो गया, जीरी हुआ, कमड़े हुआ, यल मधुकम हुआ, इवन आपका रातू तक में क्या हुआ आज? कहाँ चले गए यहाँ का आदिवासी? दिखने को दि, अभी आपको कुछ दिनों के बाद दिखेगा नहीं।
तो ये ये चेंजेस BJP को नहीं दिखती है क्या?
नहीं नहीं, आप इस हम आप बाहर हैं उस पर, कहाँ से कहाँ आप पूरी ज़मीन आज भी यहाँ पर सी एन टी एक्ट है, एक्स पी टी एक्ट है, पूरा ज़मीन पूरा लूटा जा रहा है। बेसिकली यहाँ क्या बात है आपको बता रहे हैं, ये तमाम चीज़ें भारतीय जनता पार्टी को नहीं दिखता है, चूँकि यहाँ से जो दूसरे स्टेट के जो लोग आते हैं वो अपना प्रोटेक्शन के लिए उनको वो ये लोग वोटर बनाते हैं, उनको प्रोटेक्ट भी करते हैं ये लोग, भारतीय जनता पार्टी के लोग।
हम्म
आज यहाँ का ताना बाना बिल्कुल समाप्त कर दिया गया और इसके लिए भारतीय जनता पार्टी जिम्मेवारी है। आज यहाँ पर पूरा जो ज़मीन का कारोबार हो रहा है, आपका जो डीड में जो दूसरों का नाम आ रहा है, आपका यहाँ पर ऑन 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 ऑनलाइन हो रहा है, सादा पट्टा का मामला है, ये सारे चीज़ें हो रहा है।
सादा पट्टा में जमीन चल जा रहा है।
जब पकड़ाता है तो कौन लोग आता है उस पर? आज यहाँ पर जो भी यहाँ कानून जो संविधान में, हम तो चाहते हैं इतना कि जो हमारा संवैधानिक जो अधिकार है प्रदत्त है उसका पालन कीजिए। आप फिफ्थ शेड्यूल का पालन करो, आप पाँचवीं अनुसूची का पालन करो, पेशा कानून का पालन करो, ये चीज हमारा तो उसके लिए केवल आप करो। यहाँ पर यहाँ पर पूरा माइनिंग वगैरह से सारा चीज़ कर दिया जा रहा है। और दिग आप यहाँ पर दिग्भ्रमित करने और लोगों को एक तरफ से विषय से भटकाने के लिए अभी एक लाख छत्तीस हज़ार करोड़ बजट से यहाँ नहीं दिया, उसके बारे में लोग बोलता नहीं है कि भाई एक लाख छत्तीस हज़ार करोड़ यहाँ का रॉयल्टी का पैसा है, तो वो पैसा आपको देने के लिए सारे लोगों को, सब दलीय सब लोग इस बात को होनी चाहिए बात, तो ये बात नहीं कहेंगे। आप केवल सिर्फ बात कर रहे हो क्या घुसपैठ, हेमंत को कुर्सी से गिरा देना है, ये करना है, वो तो जनता तय करेगी भाई। जब आपका वोट होगा तो जनता जिसको चुनना होगा चुनेगी। लेकिन आप जिस तरह से अनर्गल बातें और यहाँ पर आके हेमंता विश्वास जैसा लोग आकर के दो हज़ार आठ का करनामा अपना भूल गया, यहाँ पर आदिवासी महिलाओं के लिए वो नसीहत देने का काम कर रहे हैं। यहाँ पर hemant soren है, यहाँ पर शिबू सोरेन जी है, यहाँ पर यहाँ पर बंधु तिर्की जैसे लोग हैं, इवन बाबूलाल मरांडी है, उसको समझना चाहिए।
हम्म।
तो आप हेमंत विश्वास आकर के यहाँ महिलाओं पर उंगली उठा रहा है, उसको अपमानित किया जा रहा है। दो हज़ार आठ की बात वो भूल गए, आदिवासियों के लिए जो करना था आज तक आदिवासी एम ओ बी सी है, उसकी बात वो भूल गए पूरा।
आप असम की महिला की बात कर रहे हैं क्या,
बिल्कुल
जिनको नंगा दौड़ाया गया था?
हाँ हाँ हाँ, उसी के बारे हम कह रहे हैं। तो हाँ, असम की बात थी।
या असम की ही बात थी? हम्म
तो यहाँ पर एक तरफ से कहिए कि इस डेमोग्राफी के बारे में इनको चिंता नहीं है। यहाँ के लोग एच ई सी बनाने के लिए इतना इतना ज़मीन दिया और एच ई सी के लिए ज़मीन दिया तो कहाँ चला गया वो बेचारा लोग, कहाँ से कहाँ चला गया, आज दिखाई नहीं देता है एच ई सी का। और उस ज़मीन को आप क्या कर रहे हो कि उस ज़मीन को आप बेच दे रहे हो, कभी ग्रेटर रांची के नाम पर, कभी आप किसी कंपनी पर बेच दे रहे हैं यहाँ पर करा करके। तो आप क्या यहाँ पर आप आप यहाँ डेमोग्राफी को ये करने के लिए कौन जिम्मेवार है इसके लिए? सवाल है कि यहाँ रक्षक ही भक्षक बन गए पूरा। और अब यहाँ के नेताओं को भी समझना होगा इन चीज़ों को।
अच्छा दादा, आप इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि घुसपैठिया हुआ है, बांग्लादेशी घुसपैठी हुए हैं, इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं ना?
देखिए, मैंने ये बात हम लोग चूँकि सुनते हैं कि भाई घुसपैठ हो रहा है, कुछ चीज़ों को कई एक बातें आती है सामने, तो उसी से हम लोग ये है पूरा।
हम्म
तो जिस तरह से यहाँ पर तुम्हारा अब यहाँ डेमोग्राफी एक बदलने के, के लिए तुम्हारा जिस तरह से यहाँ पर दूसरे स्टेट के लोग घुस करके ज़मीन जायदाद ले करके पूरा डेमोग्राफी को बदल दिया, हो सकता है वहाँ भी घुस गया होगा, वहाँ भी घुस गया होगा।
हम्म
मेरा सिर्फ इसके लिए ये है कि देखिए, वहाँ अगर दूसरे देश के मुसलमान आते हैं तो वहाँ स्थानीय मुसलमान को नुकसान होगा, उसको उसका हक अधिकार को छीना जाएगा पूरा।
हम्म
इसलिए घुसपैठिया वहाँ पर निश्चित रूप से रोका जाना चाहिए। वहाँ पर अगर ऐसा हो रहा है तो उसके पास आंकड़ा है, भारत सरकार को उसको देखना चाहिए। और इस यहाँ भी रांची में अगर दूसरे जगह के लोग आ रहे हैं, यहाँ डबल राशन कार्ड वाला लोग, यहाँ भी राशन कार्ड है, उधर भी राशन कार्ड है, आधार कार्ड वाले डबल आधार कार्ड है यहाँ पर।
नहीं, यहाँ तो डबल आधार कार्ड वाले लोग हैं।
अगर यहाँ पर त्रिपुरा हो, राजस्थान का आदिवासी भी यहाँ पर आ जाता है तो यहाँ के लोगों को नुकसान होगा। इसकी बात को हम कह रहे हैं, यहाँ पर नुकसान होगा यहाँ के अनुसार, यहाँ पर ही के लिए।
हम्म
तो
मतलब आपका ये कहना है कि BJP अगर घुसपैठियों की संथाल इलाकों की बात कर रही है तो आप रांची की भी बात करिए,
बिल्कुल रांची का डेमोग्राफी हो रहा है उसको बदलिए। इतना इतना जमीन दलाल क्या आपके ही में नहीं है? नहीं जानते हैं कौन कौन जमीन दलाल है, आगे पीछे सब रहता है। और कौन हम लोग का आदिवासी लोग हम लोग का है जो इस तरह का सात सौ एकड़, तीन सौ एकड़, चार सौ एकड़ कर रहे हैं पूरा, कौन है? ये लोग सब जानते हैं इसमें। और डेमोग्राफी के बारे में ये लोग बोलेंगे नहीं, ये लोग केवल पाकुड़ जामताड़ा पाकुड़।
तो वोट वोट पे असर पड़ेगा ना।
तो इसी के लिए अपना वोट बैंक को एक करने के लिए। और देखिए जिस तरीके से यहाँ पर आप हटिए विधानसभा में चले जाइए, आदिवासी का ज़मीन में घर बनाया, वहाँ बिजली कैसे गया, कैसे वहाँ चापाकल गया, पूरा नियम कानून पूरा धत्ता बताते हुए कर दिया गया। तो <clears throat> ये जो शेड्यूल एरिया का प्रोटेक्ट करने का राइट आपको, उसका आपका कस्टोडियन आपका महामहिम राज्यपाल होता है। हर एक साल इसका रिपोर्ट भेजा जाना है, उसको रिपोर्ट नहीं जाता है। नतीजा आज यहाँ पर जो स्थिति पैदा हो रही है, आने वाले दिन में यहाँ पर लोग हमारे आदिवासी दिखाई नहीं देंगे। यहाँ पर
अच्छा दादा, पूछना तो नहीं चाहिए लेकिन फिर भी राजनीतिक सवाल है इसलिए कर रहे हैं। आपकी बेटी जो है शिल्पी नेहा तिर्की जी, मांडर विधायक, उनके बयान पर बहुत उनको बयान उनके बयान को विवादित बोल रहे हैं लोग, आपको लगता है वो विवादित बयान था?
बहुत होशियार लोग भी हैं, कुछ लोग पत्रकार लोग भी तोड़ मड़ोड़ करके ही करता है पूरा। हम तो सुने हैं उसका क्लिप को, अब बाकी पूछना होगा तो उन्हीं से पूछ लीजिएगा।
हम्म।
वो विधायक, हम उसका बात को क्यों अतिक्रमण करेंगे, जो बोली है तो क्या बोली है।
नहीं, शब्द को हम पकड़ रहे, विवादित।
नहीं, वैसा शिल्पी बोल ही नहीं सकती है। हम जो बात बोले आप इसी को बहुत कोई टोन दे देगा तो क्या कीजिएगा, बहुत चीज़ को टोन देगा।
हम्म।
हमारा इस बात को तो लगातार टोन ही देते रहता है था पूरा, आज से नहीं बीस पच्चीस साल से। तब आदिवासी मूलवासी शब्द कोई बोलने के लिए लोगों को मुंह में दही जम जाता था।
अच्छा, आखिरी सवाल दादा, ठीक है अगर ये मुद्दा आ गया है, केंद्र नहीं कर रही है, तो क्या राज्य सरकार इस पे कोई पहल करेगी?
राज्य सरकार को बिल्कुल करना चाहिए इसको, ये करना चाहिए। उस पर क्या है जो बात आ रही है जांच होनी चाहिए, क्या है इसमें जांच होनी चाहिए।
तो जांच होनी चाहिए
और ये डेमोग्राफी वाला पर भी जांच होनी चाहिए, बिल्कुल जांच होनी चाहिए।
दोनों पे,
दोनों होने चाहिए। गलत तरीके से जमीन लगा उसको हटा देना चाहिए। यूपी में बुलडोजर खाली होता होने दीजिए, खाली यूपी में बुलडोजर चल सकता तो यहाँ क्यों नहीं चल सकता, यहाँ भी चला देना चाहिए।
तब तो रांची खाली हो जाएगा। चलिए, अगर बुलडोजर चले तो हम फिर से कहेंगे आधी रांची खाली हो जाएगी। और कई बार ये देखने के लिए मिलता है कि कैसे पर्व त्यौहार होते हैं जब पूरी रांची खाली हो जाती है, तब पता चलता है कि भाई रांची में कौन बाहरी है और कौन यहाँ का स्थानीय है। फिलहाल बहुत सारी चीज़ों पे हमने बातचीत कर ली है। दादा का एक चीज़ निकल कर आया है कि अगर ये मुद्दा आया है सामने तो जांच एक बार सरकार के लेवल पे, मतलब राज्य सरकार के लेवल पर होनी चाहिए। अब ये होगी नहीं होगी देखने वाली बात होगी। फिलहाल हम हैं यहाँ पर, कोशिश करेंगे और किसी नए मुद्दे पे आपसे बातचीत हो, लेकिन अभी इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।